Dear student, we have to discuss about the teaching techniques for ESD in early childhood education classroom discussion. हमने करिकुलम की बात की, अब हम टीचिंग मेथड की बात करते हैं, टीचिंग टेक्निक की बात करते हैं। तो बुनियादी तौर पर जब हम अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन की बात करते हैं तो बच्चे की एज को अगर हम सामने रखते हैं और वो हमारे पास थ्री टू फाइव इयर्स की एज है, तो ये हमारे पास जहाँ पर बेहतरीन टेक्निक या बेहतरीन मेथड्स जो हम यूज़ कर सकते हैं वो हमारे पास डिस्कशन है। उसकी वजह ये है कि जब आप बच्चे के साथ इंटरेक्ट करते हैं, बच्चे के साथ डिस्कशन करते हैं, तो उसे ना सिर्फ सोचने का मौका मिलता है बल्कि उसे लर्न करने का मौका मिलता है। और अगर हम उसको छोटा सा प्रॉब्लम दें तो उसको प्रॉब्लम अंडरस्टैंड करने का मौका मिलता है और इसके साथ साथ लिटरेसी एप्रिसिएशन भी उसके साथ आती है कि जब हम गुफ्तगू की बात करते हैं तो वो डिस्कशन के साथ वो यूँ समझ लें कि आपके सामने खुलकर अपने ख्यालात का भी इजहार कर सकता है। अब क्योंकि इस स्टेज के ऊपर हमारे पास रीडिंग और राइटिंग जो है उसका लेवल बहुत कम होता है, क्योंकि बच्चे को अभी रीड करना प्रॉपर नहीं आ, आ रहा होता, बच्चे को अभी राइट करना नहीं आ रहा होता। तो यहाँ पे जो मेन फिनोमिना हम यूज़ कर सकते हैं और हम करते हैं वो हमारा डिस्कशन है, जहाँ पे ना सिर्फ हम उसको आइडियाज़ दे सकते हैं बल्कि वो आइडियाज़ के ऊपर जो रिस्पॉन्ड करेगा हम उसको इवेलुएट भी कर सकते हैं। इवेलुएट करने के बाद हम उसके आइडिया को मॉडिफाई भी कर सकते हैं। उसकी मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि फ़र्ज़ करें कि हमने एक बच्चे से एक आइडिया लिया और किसी भी लिहाज से उसने कोई आइडिया के अंदर डिस्क्रिमिनेशन को शो किया और उसने ये बात बावर कराने की कोशिश की कि I am superior, superiority के बारे में कोई बात की, तो हम डिस्कशन के ज़रिए, स्मॉल ग्रुप के ज़रिए हम उस बच्चे के साथ बावर करवा सकते हैं कि तुम्हारा आइडिया जो है वो अप्रोप्रिएट नहीं है। हम उसके ख्यालात को मॉडिफाई भी कर सकते हैं। अभी आप देखें, जब मेन जो फोकस है हमारे पास वो थॉट्स है।
अब ये जो थॉट का प्रोसेस है ये रिलेट कर रहा है आपकी डिस्कशन के साथ, और डिस्कशन जो है वो अगर आप फ्रिक्वेंटली बच्चों को डिस्कशन में इन्वॉल्व करते हैं तो वो जो उसके आइडियाज़ होते हैं वो आपके सामने आते हैं और आपके पास एक सुनहरी मौका होता है कि आप उन आइडियाज़ को जो है वो मोटिवेट मॉडिफाई कर लें। मॉडिफाई करने के बाद उसको अकॉर्डिंगली जो हमने सस्टेनेबल सोसाइटी की गोल्स लेके बैठे हुए हैं उसके साथ उसको अलाइन कर।